हेलो छात्रों, हमने पहले video में मैथमेटिक्स के प्री सेंटअप एग्जामिनेशन के जो प्रश्न पत्र थे उसके प्रश्न को सोल्व किए हैं एक से बीस तक। और आइए इस video में हम लोग उसके बाद क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। और इस video में हम लोग खाली एमसीक्यू क्वेश्चन को सोल्व करेंगे और आगे वाले आने वाले video में भी लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को भी हल करेंगे, ठीक है। और साथ में हम लोग देखेंगे कि उसके साथ साथ कैस किस तरह का क्वेश्चन और भी पूछे जाएंगे तो वो भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। इक्कीस नंबर के बिंदुओं इतना और इतना को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक निकालना। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसका मध्य बिंदु का नियामक निकालना है। तो आपका बहुत पता होना चाहिए कि मध्य बिंदु का नियामक जो होता है वो क्या होता है, वो हो जाएगा x one plus x two बटा two comma y one plus y two by two. देखिए ये होता है मध्य बिंदु के नियामक। अब क्या करना है आपको, इसमें वैल्यू पुट कर देना है और इसके बाद निकाल देना है। तो कितना हो जाएगा बताओ। तो देखो एक्स वन क्या है, एक्स एक्स वन के जगह पे थ्री ले लेना, तो थ्री प्लस और एक्स टू की जगह पे कितना है, माइनस फाइव है, ठीक है, बाई टू कॉमा कितना हो जाएगा जीरो प्लस फोर बटा टू लिख दिया। चलो सोल्व करो तो तीन में से पाँच जाएगा, प्लस माइनस क्या होता है, जोड़ करो यहाँ पर माइनस का साइन हो जाएगा, तो तीन में से पाँच जाएगा तो माइनस दो बटा दो कॉमा चार बटा दो, ठीक है, कट के कितना आ गया, इसे से कट गया तो माइनस वन कॉमा और दो हो गया, समझ गए। तो बताइए कौन सा इसका राइट आंसर हो गया, तो माइनस वन और दो, ये बी नंबर आपका सही हो गया। चलो ठीक है, इसमें क्या क्या क्वेश्चन और दे सकता है, इसमें और भी क्वेश्चन दे सकता है कि दो बिंदुओं के बीच में दूरी निकालो, ठीक है, तो इस तरह का भी फॉर्मूला याद रखना। चलो उसके बाद बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदु इतना का भुज, देखिए भुज क्या होता है, भुज कहते हैं किसका, आपका हो जाएगा ए एक्स वैल्यू, एक्स का जो मान होता है, एक्स को ही, एक्स को ही क्या बोलते हैं, भुज बोलते हैं। अब कोटि किसको कहते हैं, कोटि बोलते हैं जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑर्डिनेट है, ठीक है, तो कोटि बोलते हैं वाई की वैल्यू का, वाई वैल्यू को। तो देखो यहाँ पे एक्स वैल्यू कितना माइनस थ्री है, तो बस माइनस थ्री लगा दो, समझ गए। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखो, द्वितीय चतुर्थांश में बिंदु का नियामक होंगे, द्वितीय चतुर्थांश में ये देखिए इस तरह का होता है, ये पहला होता है, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया। तो द्वितीय चतुर्थांश में क्या होगा, देखो एक्स का वैल्यू निगेटिव हो जाएगा और वाई का वैल्यू क्या होगा, प्लस में होगा, धनात्मक होगा, ठीक है।
क्या जी, एक्स का वैल्यू ऋणात्मक और वाई का वैल्यू धनात्मक। देखो ऐसा इस इस रूप में कौन सा दिया हुआ है, तो देखो एक्स का वैल्यू माइनस में और वाई का वैल्यू प्लस में, तो बी नंबर आपका सही आंसर हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर देखते हैं चौबीस है। किसी त्रिभुज के शीर्षों के नियामक दिया हुआ है, उसके केंद्रक निकाले। बहुत ही आसान क्वेश्चन, केंद्रक का खाली फॉर्मूला याद रखना। देखो ये त्रिभुज है तो त्रिभुज का केंद्रक क्या होता है, जब तीनों है ना, तीनों एंगल एक कोण कोण समद्विभाजक जहां पे काटेगा वही केंद्रक होता है। तो इसका निकालना है क्या है आपका नियामक। तो देखो इसका होता है नियामक जो होता है वो होता है तीनों एक्स एक्स को जोड़ दो, x one plus x two plus x three बटा टू सॉरी बटा बटा three comma y one plus y two plus y three बटा थ्री। देखिए ये खाली फार्मूला याद रहे तो हो जाएगा आपका, ठीक है। चलो तो तीनों को जोड़ दो। देखो यहाँ पर माइनस थ्री है तो माइनस थ्री प्लस पाँच माइनस आठ बटा टू कॉमा इधर से लिखोगे तो कितना जीरो माइनस दो प्लस पाँच बटा दो, ठीक है। इसको सोल्व करेगा, देखो माइनस आठ माइनस आठ और माइनस तीन कितना माइनस ग्यारह, ग्यारह में से पाँच गया तो छः, तो माइनस छः, तो माइनस छः में दो से भागा दे देना, ठीक है, कॉमा इधर बताओ कितना हो गया, पाँच में से दो गया तो तीन, तो तीन बटा दो, ठीक है, सॉरी पाँच में से दो गया तो तीन हो गया, तो तीन बटा तीन हो गया यहाँ पे, सॉरी तीन होता है, तीन हो गया, तो कट के क्या मिलेगा, तो यहाँ तीन था तो कट के कितना मिल गया, तो हो गया माइनस दो, तीन दूनी छः और एक, तीन तीन जा वन, तो माइनस दो और एक, कौन सा ऑप्शन हो गया, ये बी नंबर आपका सही राइट आंसर हो गया। समझ गया। चलो पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पच्चीस नंबर क्या कर रहा है, किसी ए बी सी त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। कैसा है, समकोण त्रिभुज, ठीक है। तुमको पता है कि ये समकोण त्रिभुज होता है, ठीक है। समकोण त्रिभुज जिसमें देखा रहा है कि नब्बे डिग्री है, सी कौन है नब्बे डिग्री है, सी हो गया, ये मान लो ये बी मान लो, तो ये सी नब्बे है तो बताओ ये दोनों ये दोनों का जोड़ कितना हो जाएगा नब्बे डिग्री। तो ये बताओ कॉस ए प्लस बी का वैल्यू कितना होगा, तो कॉस ए प्लस बी की जगह पर कितना हो जाएगा बताओ, तो cos A plus B equal to क्या हो जाएगा कॉस नब्बे डिग्री, समझ गया। तो कॉस नब्बे के डिग्री का वैल्यू कितना जीरो होता है, तो कौन सा ऑप्शन हो गया ए नंबर, समझ रहे हो। चलो छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या करें, अट्ठाईस सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त की परिधि क्या है। देखो व्यास दिया हुआ है, व्यास दिया हुआ डी कितना है अट्ठाईस सेंटीमीटर, तो बताओ रेडियस कितना हो जाएगा चौदह सेंटीमीटर, आधा हो जाएगा, चौदह सेंटीमीटर हो गया रेडियस। अब तुमको वृत्त की परिधि निकालता, परिधि का फॉर्मूला क्या होता है टू पाई आर होता है ना, तो टू पाई आर हो गया तो टू गुने पाई का वैल्यू कितना है ट्वेंटी टू बाई सेवन गुने चौदह कर दो, तो सात दूनी चौदह, ऐसे गुना कर दोगे तो अट्ठासी हो जाएगा सेंटीमीटर, समझ गया। ये आसान क्वेश्चन था, निकल गया। यहाँ पे तुमको क्षेत्रफल भी निकालने के लिए कह सकता था, निकल गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि वृत्त की सबसे लंबी जीवा कहलाती है। बहुत ही आसान है, वृत्त की सबसे लंबी लंबी जीवा, देखो ये वृत्त कोई है तो वृत्त की सबसे लंबी जीवा क्या होगा, जो केंद्र से पास करेगा, है ना, वृत्त के केंद्र से पास करेगा वही ना होगा सबसे लंबा जीवा, तो इसको क्या बोलते हैं, व्यास, तो व्यास हो गया। चलो, और इसी में कहेगा किसे कि सर वृत्त के, वृत्त के एक बिंदु से पास करने वाला को एक बिंदु से पास करने वाला क्या बोलते हैं, स्पर्श रेखा बोलते हैं। समझ गया, तो इस तरह भी ध्यान देना। ये देखो क्वेश्चन बहुत है, टेन थीटा गुने कोट थीटा, देखो एक दूसरे का क्या उल्टा होता है, तो टेन थीटा कोट थीटा का मान गुना करोगे तो हमेशा ये कहता है, कैसे चाहे तो तुम ऐसे कर लो, टेन थीटा है गुने कॉट थीटा को टेन थीटा बदलो तो वन बटा टेन थीटा लिख सकते हैं ना, इसी से कट गया तो एक ही आएगा। तो टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा होता है, तो अपने और अपने में उल्टा किसी का भी करोगे तो एक वैल्यू होगा, तो एक हो गया। चलो कोई देखो ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखो, ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या बहुत है, ये है पूरक कोण, ये टेन पैंतीस है कॉट पचपन है, तो देखो दोनों में से पैंतीस और पचपन जोड़ेगा तो नब्बे हो जाएगा, तो दोनों में से कोई को चेंज कर दो तो टेन टेन थर्टी फाइव पैंतीस डिग्री का पूरा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कोट पचपन डिग्री, और नीचे आप पहले से ही तो कोट पचपन है ही, छोड़ दो, प्लस देखो कॉट इसी में से दोनों से कोई चेंज कर दो तो कॉट ऊपर अठहत्तर का पूरा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा बारह डिग्री, ठीक है, तो ये टेन में बन जाएगा, ये टेन हो जाएगा, नीचे टेन बारह डिग्री हो गया, तो दोनों का कट के क्या हो गया, ये कट कट के एक प्लस एक बराबर क्या दो हो गया। तो इस तरह केयर कर ध्यान देना, ठीक है, इसमें बीच में कभी कभी माइनस रहता तो जीरो हो जाता। चलो क्वेश्चन नंबर तीस देखो, तीस नंबर क्वेश्चन क्या है, बहुत ही आसान क्वेश्चन, ये भी ट्रिग्नोमेट्री से, साइन थीटा का वैल्यू ए बाई बी है तो कॉस थीटा निकालना है, तो देखो इसमें फार्मूला भी होता है, दो तरह से निकाल सकते हो, या तो साइन थीटा में क्या क्या दिया रहता है, देखो साइन थीटा में तुमको दिया रहता है पी, है ना, और पी दिया हुआ है ए, और कर्ण कितना दिया हुआ, कर्ण दिया हुआ है बी, तो तुम सबसे पहले क्या लिखा, देखो ये कोई के ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में तुमको कर्ण बी दिया हुआ है और हाइट कितना दिया हुआ है, परपेंडिकुलर ऊंचाई कितना दिया हुआ है, ए दिया हुआ है। तो यहाँ से पहले आधार निकाल लेना है तुमको, तो आधार जब निकालोगे तो क्या हो जाएगा, root under B square minus A square हो जाएगा, है कि नहीं, ये होता है ना कर्ण का स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर, लंब का स्क्वायर, ठीक है, तो ये हो गया। तो बस अब इसी पर बोला कॉस थीटा में क्या हो गया, तो कॉस थीटा में हो गया आधार बटा, आधार बटा क्या हो जाएगा, आधार बटा कर्ण, तो आधार कितना हो गया root under, root under B square minus A square, और कर्ण कितना है बी है, तो ये आपका ये हो गया ऑप्शन। चलो sine theta one by two, तो देखो ठीक किस वैल्यू पे वन बाई टू होता है, तो साइन साइन थर्टी का वैल्यू क्या होता है वन बाई टू, तो थीटा का वैल्यू कितना हो गया थर्टी डिग्री, तो बताओ कॉट थर्टी का वैल्यू कितना होगा, तो कॉट थर्टी का वैल्यू हो जाएगा तुम्हारा हो जाएगा सिंपल रूट थ्री, क्या हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। क्या है कि टेन थर्टी का वैल्यू होता है, टेन थर्टी का वैल्यू कितना होता है बताओ, वन बाई रूट थ्री होता है, समझ गया। तो ये हो गया आपका बी नंबर सही। चलो क्वेश्चन नंबर देखो बत्तीस, ये भी उसी तरह क्वेश्चन है। देखिए टेन टू थीटा तो ऐसे तुम लिखो, टेन टू थीटा बराबर ए रूट थ्री को इधर भेज दो तो तीन बटा क्या लिखोगे रूट थ्री, ऐसे इसे काटोगे तो क्या ऊपर में रूट थ्री टाइम में कटेगा ना, तो बताओ तो टेन का किस वैल्यू पर रूट थ्री होता है, तो टेन टू थीटा बराबर टेन साठ डिग्री का मान, टेन साठ डिग्री पे रूट थ्री होता है, टेन साठ डिग्री का वैल्यू रूट थ्री होता है। अब टेल टेल काट दो तो खाली टू थीटा बराबर सिक्सटी डिग्री हो गया, तो बताओ थीटा कितना हो गया थर्टी डिग्री, समझ गया। तो थीटा थर्टी डिग्री थीटा निकाला था तो तुम्हारा बी नंबर आपका सही ऑप्शन हो रहा है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन हो गया तुम्हारा sec ninety ninety degree minus theta, बहुत ही आसान है। सेक का पूरक क्या होता है, सेक का पूरक होता है कॉसेक, कॉसेक थीटा। Are त्रिज्या वाले वृत्त के थीटा के त्रिज्यखंड का क्षेत्र, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटा तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर. देखो तो ये कौन सा है, थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, ठीक है। इसमें कौन सा सही हो जाएगा आपका, तो देखिए थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, तो अब डी नंबर आपका सही हो गया। चलो पैंतीस नंबर प्रश्न है, दो वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात नाइन इस टू फोर है, नौ और अनुपात चार है, इसकी परिधियों का अनुपात निकालने का रहा है, ठीक है, परिधियों का। तो देखो इसमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है दो वृत्तों का क्षेत्रफल है ना, तो मान लीजिए दोनों वृत्तों का क्षेत्रफल ए क्या है ए वन बटा ए टू बराबर कितना दिया हुआ है नौ अनुपात चार दिया हुआ है। और तुमको पता होना चाहिए कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल हो गया ए ओ के मान लेते हैं कि त्रिज्या आर वन है, ठीक है, तो पाई आर वन स्क्वायर बटा पाई are to square बराबर नौ बटा चार हो गया। पाई से पाई काट देना और देखो आर वन बटा are to का ये जो दोनों स्क्वायर है तो उधर जाएगा तो क्या वर्गमूल हो जाएगा, तो यहाँ से तुम्हारा आर वन बटा are to जो हो जाएगा वर्गमूल नौ बटा चार तो हो जाएगा तीन बटा दो, ठीक है। तो अब आ गया त्रिज्या, त्रिज्या का अनुपात तीन और दो का हो गया, तो तुमको निकालना है किसका अनुपात, परिधि का। तो परिधि का क्या होता है, तो परिधि का अनुपात होता है देखो टू पाई आर वन बटा टू पाई are to, ये होता है परिधि का अनुपात, इस तरह का होता है। तो देखो यहाँ टू पाई से two pi R two pi cut गया, तो खाली पाई आर वन बटा are to हो गया। तो R one by R two जो हम लोग निकाल दिया था पहले, तो तीन अनुपात दो हो गया, तो कुल सही हुआ तुम्हारा, ए एक लवर, ए लवर सही हो गया। चलो छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखो, छत्तीस नंबर क्या कर रहा है, आर त्रिज्या वाले अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा। देखो ये अर्धगोला है, ठीक है, जिसका त्रिज्या कितना दिया हुआ है, त्रिज्या दिया हुआ आर, आर त्रिज्या दिया हुआ है ना। चलो इसका क्या निकालना है, आर त्रिज्या और अर्ध संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखो यहाँ से ये क्या है, एक, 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 एक पृष्ठ ऐसा है और एक पृष्ठ यहाँ पे क्या है, वृत्ताकार, वृत्ताकार आकार में है, वृत्त के आकार में है। तो इसका हो जाएगा कितना, तो देखो ये आधा लिख देला, तो गोला का कितना होता है, गोला का होता है क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, तो इसका आधा करेगा तो क्या है, ये अर्ध गोला का इधर से कितना हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक हो जाएगा। और प्लस में क्या हो जाएगा, तो ऊपर वाला क्या हो जाएगा, ये वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो टोटल मिलकर कितना थ्री पाई आर स्क्वायर. बहुत ही ये क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। थ्री पाई आर स्क्वायर अर्धगोला का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल हो गया। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, ए नंबर, समझ गया। चलो क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखो, सैंतीस नंबर क्वेश्चन, किसी बेलन की आधार की त्रिज्या दो सेंटीमीटर है, ऊंचाई इतना, तो बेलन का आयतन निकाल। बहुत ही आसान है, बेलन की आधार की त्रिज्या दिया हुआ है, एक बेलन है ये, ठीक है, तो बेलन का देखिए सब चीज़ दिया हुआ, त्रिज्या देले है ये है और थोड़ा ऊंचाई देले है ये है। तो फार्मूला क्या होता है आयतन का बताओ, आयतन का फार्मूला पाई आर स्क्वायर एच, ये फार्मूला होता है ना, तो बस इस फार्मूला पर यूज कर लो। कितना है ट्वेंटी टू बटा सेवन गुने आर के वैल्यू कितना है चौदह गुने चौदह, सॉरी are का वैल्यू दो सेंटीमीटर है, दो गुने दो कर देंगे गुने चौदह कर देंगे, तो सात दूनी चौदह और गुना करेगा बाईस दूनी चौवालीस अट्ठासी, अट्ठासी दूनी एक सौ कितना हो गया छिहत्तर, तो ये हो गया सेंटीमीटर क्यूब, तो ये हो गया। चलो अड़तीस नंबर क्वेश्चन, यदि किसी गोले का व्यास इतना है तो उसका आयतन लिखे। बहुत आसान, किसी गोले का व्यास इतना है तो बताओ त्रिज्या कितना हो जाएगा, तो त्रिज्या हो जाएगा सात सेंटीमीटर। तो आयतन क्या होता है, गोले का आयतन होता है four by three pi r cube, ये फार्मूला होता है ना, तो इस फार्मूला का यूज करके तुम निकाल लो। तो फोर बाई थ्री गुले ट्वेंटी टू बाई सेवन गुले आर क्यू, तो सात गुले सात गुले सात, एक से सात सात कट गया, तो कितना हो जाएगा, तो इसको करोगे तो सबको गुला करोगे तो उतना हुआ बटा तीन, तो यही हो गया आपका आंसर, तो अड़तीस का सी हो गया। चलिए दो क्वेश्चन और सोल्व करते हैं इस video में, और बाकी क्वेश्चन को नेक्स्ट video में हम लोग सोल्व करेंगे, ठीक है। इस तरह ट्वेंटी क्वेश्चन को हम लोग सोल्व कर लेंगे।
उसके बाद क्वेश्चन क्या कर रहा है, उनचालीस नंबर, किसी शंकु के आधार की त्रिज्या इतना है, उसकी ऊंचाई तो उसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात। देखिए वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल, ठीक है, पाई आर एल फार्मूला होता है, इसमें ऊंचाई देले है और त्रिज्या दे, तो ध्यान दो यहाँ पे एक और फार्मूला होता है इसको पाई आर, और ये देखिए त्रिज्यक ऊंचाई है तो त्रिज्यक ऊंचाई का फार्मूला होता है R square plus H square, ऐसे। तो बस इस फार्मूला पर यूज कर लो। पाई के देखो पाई के फॉर्म में है तो पाई छोड़ दो, आर तुम्हारा कितना है पाँच हो गया, अंदर में कितना हो जाएगा आर का स्क्वायर पाँच का स्क्वायर और बारह का स्क्वायर, तो सोल्व करेगा पाई गुले पाँच गुले, इधर सोल्व करेगा तो कितना पच्चीस पच्चीस और एक सौ चौवालीस, इसको सोल्व करेगा तो क्या हो जाएगा ये इसका सिंपल हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन, तो इसका तेरह, तो तेरह पच्चे पैंसठ, तो पैंसठ पाई हो गया, समझ गया। तो ये पैंसठ पाई कौन हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर, सही राइट, इसका सही आंसर है। चलो चालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, यदि किसी घन की एक भुजा इतना है तो इसकी संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। किसी घन की एक भुजा उसकी संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, मतलब सिंपल संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर होता है, तो सिक्स गुले पाँच गुले पाँच कर दो तो कितना हो गया डेढ़ सौ, तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन दिया हुआ था, इसके फार्मूला बेस पे भी क्वेश्चन खाली पूछेगा। तो इस तरह हमने इस video में बीस क्वेश्चन को भी सोल्व कर लिया और आने वाले video में हम लोग और बीस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। और यह video आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है और बच्चों आप लोग इसके इस तरह का क्वेश्चन बनाने का कोशिश करेंगे और प्रैक्टिस करें, जितने आप प्रैक्टिस करेंगे उतने आपका अच्छे, अच्छे से क्वेश्चन बन जाएंगे board exam में। तो इतना ही, और video हेल्पफुल लगा होगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर देना। धन्यवाद।